आपका स्वागत है हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों, आपने न्यूरोकाइंड सिरप के बारे में तो ज़रूर सुना होगा। दोस्तों, न्यूरोकाइंड सिरप का उपयोग कब करना चाहिए और कब नहीं करना चाहिए, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, साथ ही इस सिरप को इस्तेमाल करने में कौन-कौन सी सावधानियां होती हैं, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो इस एपिसोड में हम इसी के बारे में जानेंगे। दोस्तों, न्यूरोकाइंड सिरप का उपयोग मुख्य रूप से खून की कमी को दूर करने के लिए, बाल झड़ने से रोकने के लिए और नर्वस सिस्टम संबंधी प्रॉब्लम्स और उनमें दर्द के लिए किया जाता है। ये दवा मल्टी विटामिन और मल्टी मिनरल्स का एक बढ़िया संयोजन है। दोस्तों, इस ड्रग के बारे में विस्तार से जानते हैं आज हम लोग यहाँ पर और इसके लाभ के बारे में जानेंगे, कैसे उपयोग किया जाता है, क्या खुराक है और क्या साइड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों। लेकिन इसको इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों, आइए सबसे पहले बात करते हैं इस सिरप के उपयोग के किन किन लक्षणों के होने पर किया जाता है। दोस्तों, यदि खून की कमी हो तब करते हैं, बालों को झड़ने से रोकने के लिए और इम्यूनिटी में सुधार के लिए और बायोटिन की कमी को दूर करने के लिए, विटामिन बी थ्री की कमी को दूर करने के लिए, नर्वस सिस्टम में कोई प्रॉब्लम हो उसको ठीक करने के लिए और हार्ट की जो वाहिनियाँ हैं उनके रोगों को दूर करने में, यदि कोई बच्चा को मेल न्यूट्रिशन यानी कुपोषण हो जाए और उसको दस्त होने लगे तो उसको ठीक करने में, कॉपर की कमी हो या दोस्तों जिंक की कमी हो, विल्सन रोग, गठिया, हाथ पांव में दर्द को दूर करने के लिए, मानसिक समस्याओं में भी और भूलने की बीमारी और जिसको हाई कोलेस्ट्रॉल होता है उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, न्यूरोकाइंड सिरप में इस्तेमाल होने वाली जो चीज़ें हैं उनमें से मुख्य रूप से elemental iron, potassium iodide, elemental copper, biotin, zinc और माइकोबैलामिन, इस तरह से कई सारी चीज़ें पाई जाती हैं, जिसमें से दोस्तों एक एलिमेंटल सेलेनियम है, नियासिनामाइड है, विटामिन बी सिक्स है, ये भी होते हैं। दोस्तों, ये कैसे काम करती है आइए इसके बारे में जानते हैं। दवा मल्टी विटामिन और मल्टी मिनरल्स का एक कॉम्बिनेशन है। इसके जो इसमें जो पाया जाता है वो रक्त को अब प्रवाह करने में और ऑक्सीजन को बढ़ाने में शरीर में इसके लिए काम करते हैं और इसके कारण अंगों और टिश्यूज़ में पोषक तत्वों की जो कमी होती है वो पूरी होती है। इसके अतिरिक्त यह दवा शरीर की जो इम्यूनिटी सिस्टम है, पूरा प्रतिरक्षा प्रणाली है, उसमें भी सुधार करती है दोस्तों। लेकिन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, इनके बारे में जानते हैं दोस्तों कि कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट होते हैं और यदि आपको ज़्यादा इसके बारे में साइड इफ़ेक्ट महसूस हो तो आप डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें, जैसे कि दस्त लगे, अनिद्रा की शिकायत हो, पेट दर्द हो, उल्टी आए और आपका जो मल है वो गहरे रंग का बहुत ज़्यादा हो जाए, एलर्जी कुछ होने लगे, स्किन में कुछ आपके हो जाए, सिर दर्द और चक्कर आए, तो ऐसे में दोस्तों डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करना चाहिए।
दोस्तों, इसमें कुछ सावधानियां बरतना ज़रूरी है न्यूरोकाइंड सिरप जब लें तो, क्योंकि ये यदि आप सेंसिटिव बहुत हैं तो इस दवा का प्रयोग ना करें। अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर है और पोटेशियम आपके ब्लड में बहुत ज़्यादा है तो इस दवा का प्रयोग ना करें। अगर आप विल्सन रोग से पीड़ित हैं तो दोस्तों डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें। और अगर आप क्रोहन का रोग है आपको तब भी डॉक्टर से संपर्क करें। और यदि आपकी आंत में सूजन है, थैलसीमिया है, लीवर की बीमारी है और किडनी की बीमारी है और एलर्जी है तो इन सब चीज़ों में आप डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। स्तनपान के समय इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और करना की ज़रूरत हो तो दोस्तों डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें, प्रेगनेंसी के दौरान भी इसी प्रकार से। और अगर आप पहले से कोई विटामिन ले रहे हैं तो इसका इस्तेमाल करना डॉक्टर की सलाह से ही ज़रूर करें। इस ड्रग को अल्कोहल के साथ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। दोस्तों, यदि न्यूरोकाइंड सिरप को अधिक मात्रा में लिया जाता है तो उसके कई सारे दुष्प्रभाव यानी नुकसान सामने आते हैं, जैसा कि हमने अभी आपको बताया कि दस्त, अनिद्रा, पेट दर्द, मितली, उल्टी, इस तरह सिर दर्द जैसी समस्याएं आपको हो सकती हैं। दोस्तों, कुछ ऐसी बातें हैं जो न्यूरोकाइंड सिरप के बारे में जान लेना ज़रूरी है। जैसा कि हमने आपको बताया कि स्तनपान के दौरान इसका इस दवा का जो उपयोग है वो सुरक्षित नहीं होता है, इसलिए आप अगर स्तनपान करा रही हैं तो आप डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, खाली पेट अगर लेने की ज़रूरत हो तो आप इस सिरप को मत ही लें, क्योंकि खाली पेट इस इस न्यूरोकाइंड को लेना डॉक्टर ने डॉक्टर के अनुसार अलाउड नहीं है। दोस्तों, प्रेगनेंसी में भी इसकी ये अलाउड नहीं है, यानी अनसेफ है, इसलिए डॉक्टर से इसको सलाह ज़रूर लें। और दोस्तों, न्यूरोकाइंड सिरप लेने के बाद क्या आप व्हीकल वगैरह चला सकते हैं? दोस्तों, ये तो ऑब्वियस सी बात है कि व्हीकल ऐसे में नहीं चला सकते हैं, क्योंकि आपको चक्कर आ सकता है, नींद आ सकती है और आपको अटेंशन में कमी हो सकती है, सिर दर्द हो सकती है, इसलिए इसको लेना उचित नहीं है। दोस्तों, आपको अगर न्यूरोकाइंड सिरप लेते हैं तो इसकी लत नहीं पड़ती है, इस बात को हम आपको क्लियर कर दें। तो दोस्तों, बस इतना ही इस एपिसोड में। हमें उम्मीद है कि न्यूरोकाइंड सिरप के बारे में आपको सफिशिएंट जानकारी मिल गई होगी। धन्यवाद।